गुड मॉर्णिक स्टुडेंट्स बेटा आज हम स्टार्ट करें एक्सराइज 5.2 क्वेशिन नमबर 10 से अर्थमेटिक प्रोग्रेशन एपी सीरीज फर्स्ट नाइन क्वेशिन हम पिछली वीडियो में हम पढ़ चुके हैं तो इस वीडियो में हम क्वेशिन नमबर 10 से स्ट करेंगे ओके बीटा तो फर्स्ट वी विल स्टार्ट स्टेट्मेंट दास सेवन्टींथ टर्म ओफन एपी एक्सेड इट्स टेंथ टर्म बाई सेवन्ट दास सेवन्टींथ टर्म देखो दियान से 17 टर्म दास सेवन्टींथ टर्म ओफन एपी एक्सेड जादा है इट्स टेंथ टर्म बाई सेवन तेंथ टर्म बाई सेवन ये 10 टर्म से कितना जादा है 7 केदा जो 17th term है वो 10th term से 7 ज़्यादा है Find the common difference defined करके दिखा दो आई statement समयन में चलो formula यूज़ करो A17 का A plus 17 minus 1 into D 10th term का A plus 10 minus 1 into D plus 7 as it is ओके इस A से A cancel हो गया A left में आएगा तो minus 17 minus 1 is 16 D 10 में से बन गया 9 D और ये plus 7 9 D plus A left में ले जाओ minus 16 D minus 9 D इस इकल टू 7 16 में से 9 गया 7 D इस इकल टू 7 7 से डिवाइड कर दो 7 वन जा 7 तो difference कितना बन गया हमारा 1 this is your answer है न क्लियर बेकु सिंपल question next question करते हैं question number 11 था जो दियान से देखना विटा सभी which term of the AP क्यादे इसमें से ऐसी कौन सी term है ये first term है second है third है fourth है आगे चलते जाओ क्यादे इसमें से ऐसी कौन सी term है will be 132 more than its 54th term से ठीक है देख़ो जैसे है हमारी है 3 है 15 है 27 है 39 है करते चले जाओ यहाँ पर यह हमारी हो गई first term यह second term third term fourth term करते जाओ यहाँ पर हमारी हो गई 54th term और यहाँ पर हमारी हो गई nth term ठीक है आप पड़ो ध्यान से which term of the AP करते इसमें से ऐसी कौन सी term है will be 132 more than its 54th term से करते इनमें से ऐसी कौन सी term है जिस 54th term से कितनी जादा है 132 ठीक है तो मालिया वो कौन सी term है n वाली term n वाली term 54th term से 132 जादा है देखो n वाली term 54th term से कितना जादा है 132 n वाली term 54th term से 132 जादा तो it means कि इस question हमने क्या find करना है n clear है भीटा ठीक है तो a n का formula बोलो n निकालना याद रखे a n का formula a plus n minus 1 into d 54th term का a plus 54 minus 1 into d और plus 1 32 दोनों a cancel हो गया और d निकाले हैं हाँ से d कितना हो ये तो first term होगे difference इस 15 में से 3 minus कर तो कितने कितने का difference आ रहे 12 का तो difference कितना बन गया 12 तो d की जगे 12 रख दो ओके इस एक और 51 में से 54 में से बन गया 53 और यहाँ से d d की जगे 12 रख दो और plus 1 32 इसको solve कर लो तो n minus 1 12 पे 12 6 जगे 72 बागी रह गया 4 48 हो गया 12 4 जग 48 1 minus है इस तरफ आएगा तो क्या बन जाएगा प्लस 64 और 1 कितना हो गया 65 तो this is your answer ओके बेटा तो यह कौन सी टर्म होगी 65 टर्म होगी ओके बेटा next question करते हैं question number 12 पर आजें देखो देखो देखना बेटा सभी 2 APs have the same common difference कहते हैं हमारे पाद 2 AP है 2 APs have the same common difference and the difference between their 100th term is 100 what is the difference between their 1000 term देखो पहले मैं एकर को लिखता हूँ 2 AP series लिखता हूँ 1st term, 2nd term, 3rd term, 100th term और यहाँ पर लिख देता हूँ 1000 term ठीक है ऐसी एक AP और लिख देता हूँ यह हमारी 1st AP है एक और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ 2nd AP यहाँ पर small लिख लो इस तरफ capital लिख लो यह 1st term, 2nd term, 3rd term यहाँ पर 100 और यहाँ से लिख लो 1000 अब वो statement क्या कहा रहा है उसको जिरह ध्यान से पढ़ो 2 APs have the same common difference इन दोनों का common difference same है जो difference इसके अंदर है वही difference इसके अंदर है तो इसके अंदर difference कितना है D और इसके अंदर भी difference कितना होगा D दोनों में difference D इसके अंदर 1st term कितनी है A1 तो इसके अंदर A कहलो small a ठीक है और इसके अंदर जो 1st term है उसको capital A लिख लो ठीक है आप पड़ो दुबार two APs have the same common difference तोनों का common difference same है the difference between their hundredth term is hundred क्यारे इसके अंदर से hundred वाली term निकालो और इदर से hundred वाली term निकालो क्यारे इस term में और इस term में दोनों का जो difference है वो hundred है इसमें से और इसका a hundred minus a hundred इन दोनों का जो difference निकाले तो कितना आता है hundred दोनों term का difference hundred है next line पड़ो what is the difference between their thousand term क्यारे इदर से thousand term निकालो और इदर से भी thousand term निकालो इन दोनों के बीच में कितना difference है ये निकालना है a thousand minus a thousand ये हमने find करके रिखाना है ओके बटा ये given है ये find करना है चलो पहले इसको solve कर लो a hundred का formula बोलो a plus hundred minus one into d इस a hundred का बोलो a plus thousand hundred minus one into d और equal में कितना hundred याद रखें यहाँ पे d same लेना है a अलग अलग a यहाँ पे first term में a first term नहीं तो यहाँ से a hundred में से बन गया 99d और minus a plus hundred में से बन गया 99d और equal कितना हो गया hundred इस 99d से 99d cancels बार minus से sign change तो यह cancel हो गया तो इधर कितना रह गया a उचिदर से minus 1 किसके equal बन गया hundred के तो a में से a गया hundred आ गया यानि इसकी first term और इसकी first term में difference कितना है 100 चलो अब ये find करके दिखाना था जो find करना है इसी को solve करो a thousand minus a thousand इसमें कितना difference आ रहा है ये निकालना है a thousand का फार्मरा a plus thousand minus one into d और इस a thousand का a plus thousand minus one into d ठीक है तो यहां से a thousand में से बन गया 999 d यहां से minus a plus thousand में से बन गया 999 और यहां पे d यह बारी term से time cancel हो गया तो क्या रहा गया a minus a और a में से a minus करोगे तो कितना आ जाता है 100 तो a में से a minus किया तो 100 आ गया इसका मतलब क्या हुआ कि अगर इन दोनों के बीच में difference 100 है तो इन दोनों के बीचे भी difference कितना होगा 100 इन दोनों के बीचे में तो difference 100 गिवन था इसके बीच में difference निकाल कर दिखाता है तो इसमें से difference भी कितना आ गया हमारे पास 100 यारे जो difference इन दोनों के बीचे में होगा वही difference इन दोनों के बीचे में होगा क्लियर है ध्यान से एक बाद वारा है इसको रीड कर लो ठीक है ओके इस वीडियो में इतना ही और नेक्स्ट कुश्चन के लिए नेक्स्ट वीडियो में ओके थैंक यू